सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका रिवाइव Coding में यार। और ये एक React Router की पूरी सीरीज़ होने वाली है जिसमें कि हम React Router DOM को किस किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं उसकी सारी पॉसिबिलिटीज़ को हम खंगालेंगे और आपको हर एक चीज़ बताएंगे, right. So React Router DOM यार एग्जैक्टली एक बहुत ही पावरफुल लाइब्रेरी है जो कि आपको हेल्प करती है आपके राउटिंग्स परफॉर्म करने में, चाहे वो Routing कैसी भी क्यों ना हो, राइट। चाहे सिंगल लेवल हो, मल्टी लेवल हो, नेस्टेड हो, डायनामिक हो, आपको पैरामीटर पास करना हो, navigation करना हो, वो हर एक काम जो भी आप Routing के मदद से करना चाहते हो वो सब आपको प्रोवाइड करता है React Router DOM, right. तो ये जो React Router DOM है ये करता क्या है, ठीक है। तो ये बेसिकली एक लाइब्रेरी है जो कि आपको सपोर्ट प्रोवाइड करता है ताकि आप बोथ Client-Side या आपको server side rendering sorry routing करनी है, वो दोनों ही चीज़ें आप इसकी मदद से कर सकते हो, ठीक है। तो आपको हेल्प क्या करता है यार, आपको हेल्प करता है आप डिफरेंट डिफरेंट पेजेस को डिफरेंट डिफरेंट यूआरएल देना चाहते हो, है ना, तो आप वो कैसे दोगे, आपको कुछ ना कुछ तो चाहिए, तो उसमें आपकी हेल्प करता है React Router DOM। आपको एक पेज से दूसरे पेज में नेविगेट करना है, ठीक है, चेंज करना है, स्विच करना है, राइट। तो वो आप कैसे करोगे, अब हम बोलेंगे ए टैग से भी कर सकते हैं, मगर हमारे React Router DOM में बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है और उसके एडवांटेज भी है एज़ कंपेयर टू अगर हम नॉर्मल एच आर एफ का यूज़ करें, ठीक है, उसके कंपेयर में तो बहुत सारे एडवांटेज है, राइट। और बेसिकली सिंपल सिंपल अगर कहें तो यार अगर आपको बहुत सारे पेजेस हैं, बहुत तरीके के उसमें स्ट्रक्चर होंगे, कोई डायनेमिक होगा, कोई सिंपल सा होगा, ठीक है, तो हर जगह पे जब आप उसका यूआरएल क्रिएट करोगे, ठीक है, तो आपको डिफरेंट यूआरएल आप इस React Router DOM के पैकेज की मदद से करते हो। क्यों? क्योंकि यार जो React है, जो हमारा React है वो अपने को बाय डिफ़ॉल्ट कोई Routing मैकेनिज्म या फिर Routing की एबिलिटी प्रोवाइड नहीं करता, राइट। तो इसलिए हम इस React Router DOM के पैकेज पे डिपेंड रहेंगे इसके लिए, राइट। अब होता क्या है, होता ये है कि जब भी आप कोई राउट डिफाइन करते हो, मतलब जब भी आपको यूआरएल डिफाइन करते हो, और यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। तो इसका काम क्या होता है, आपके रिसोर्स को लोकेट करना, ठीक है। अब इसके दो पार्ट होते हैं, पहला होता है भाई base URL और दूसरा होता है Path. दूसरा होता है base URL, दूसरा होता है Path, ठीक है। तो base URL का क्या मतलब हो गया, अब ये जो आप देख रहे हो ये local host 3000, local host 3000, local host 3000, ठीक है, ये अपना base URL हो गया, मतलब ये हर जगह कॉमन है, राइट। इसी तरीके से इसी को हम दूसरे शब्दों में डोमेन भी कहते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, डोमेन हो गया, राइट। अब इस डोमेन के बाद जो हम ये Path ऐड कर रहे हैं, अब हमारा Path क्या है, ये जो मेरा होम है, ये जो मेरा कंटेंट है, ये जो मेरा अबाउट है, ठीक है, ये मेरा Path हो गया, ठीक है। अगर मैं लोकल होस्ट 3000 स्लैश होम करूँगा तो मैं होम पेज पे जाऊँगा, अगर मैं कॉन्टैक्ट पे कर, करता हूँ तो भाई मैं कॉन्टैक्ट पे जाऊँगा, और अगर मैं अबाउट पेज को हिट करता हूँ, राइट, तो मैं अबाउट पेज मेरा खुलना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली हम किसकी मदद से करेंगे, हम करेंगे React Router DOM की मदद से, ठीक। अब ये तो मैंने बहुत सिंपल एग्जांपल लिया, बट आपको यूज़ केस तो समझ में आया ना, राइट। तो बेसिकली हम एक base URL लेते हैं और उसके बाद हम उसका Path डिफाइन करते हैं। अब हर एक Path पे कौन सा पेज राउट होगा वो चीज़ें हम करते हैं React Router DOM की मदद से, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट वीडियो में हम अपना सेटअप करेंगे कि भाई React Router DOM को React के अंदर कैसे सेटअप करना है, और उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे, इसकी हर एक पॉसिबिलिटीज़ को जानेंगे, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.